आप सभी का स्वागत है हमारे इस चैनल पर, the Himalayan study YouTube channel पर। और आज के समाचार पत्र की महत्वपूर्ण सूचनाएँ हैं। नंबर एक सूचना है कि बीएड काउंसलिंग सूचना है और दूसरी सूचना है उत्तर प्रदेश दरोगा भर्ती परीक्षा तिथि के संबंध में, और तीसरी सूचना है UP TET 2021 आवेदन तिथि बढ़ा दी गई है। इस वीडियो को आप लोग पूरा जरूर देखें और आप लोग हमारे इस चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। और इसी चैनल के माध्यम से सरकारी नौकरियों के बारे में जानकारी दी जाती है। तो पहली सूचना उन अभ्यर्थियों के लिए है जिन्होंने अभी तक UP TET के लिए आवेदन नहीं किया है और ऐसे अभ्यर्थी जिन्होंने एनआईओएस से डीएलएड कर रखा है। तो देखिए, आज के समाचार पत्र में सूचना छपी है कि UP TET के लिए रजिस्ट्रेशन की तारीख एक दिन और बढ़ा दी गई है। और इसमें लिखा है कि राष्ट्रीय परीक्षा नियामक प्राधिकारी कार्यालय ने उत्तर प्रदेश शिक्षक पात्रता परीक्षा यानी कि UP TET 2021 के लिए ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन की तिथि एक दिन बढ़ा दी है। अभ्यर्थी 26 अक्टूबर तक ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कर सकेंगे। और इसमें लिखा है कि 27 अक्टूबर तक ऑनलाइन आवेदन शुल्क जमा करने और 28 अक्टूबर तक आवेदन पूर्ण करने एवं पूर्ण आवेदन का प्रिंट आउट लेने की तिथि आपकी निश्चित की गई है। तो ये उन अभ्यर्थियों के लिए डेट बढ़ाई गई है जिन्होंने यानी कि एनआईओएस से डीएलएड कर रखा है। ये उनके लिए खुशखबरी है जिन्होंने अभी तक इसमें आवेदन नहीं किया है, यानी कि UP TET के लिए। और ये आज का मौका मिला है आपके लिए। और इसमें लिखा है कि सोमवार तक कुल बारह लाख पचासी हज़ार एक सौ नवासी अभ्यर्थियों ने रजिस्ट्रेशन करा दिया था। और इसमें लिखा है कि ग्यारह लाख इकहत्तर हज़ार पचासी अभ्यर्थियों ने आवेदन शुल्क जमा कर दिया है। और इसमें काफ़ी फार्म इस बार गए हैं UP TET के लिए। और इस परीक्षा का आयोजन उत्तर प्रदेश में 28 नवंबर को किया जाएगा। और ये परीक्षा आपकी दो पालियों में संपन्न होगी, यानी कि प्राइमरी लेवल का पेपर होगा आपका और उच्च प्राथमिक स्तर का पेपर होगा। तो देखिए, दूसरी सूचना उन अभ्यर्थियों के लिए है जिन्होंने अभी हाल ही में काउंसलिंग कराई है उनके लिए खुशखबरी है। जो लोग कॉलेज ले चुके हैं उनके लिए न्यूज़ नहीं है ये ये उनके लिए आ, सूचना है जिनकी पूल काउंसलिंग होनी थी। तो देखिए आज के समाचार पत्र में ये सूचना छपी है कि बीएड यानी कि 30 तक जमा होगा सीट कन्फर्मेशन शुल्क। अगर आप जो है सीट को कंफर्म करना चाहते हैं तो उसका जो है डेट आपकी 30 अक्टूबर कर दी गई है। और इसमें लिखा है कि पूल काउंसलिंग के लिए पंजीकरण और विकल्प भरने का आज आखिरी मौका है, लेकिन इसमें जो राहत मिली है वह आपकी शुल्क के लिए है। तो ये उन अभ्यर्थियों के लिए है जिन्होंने अभी हाल ही में पूल काउंसलिंग कराई है और या फिर अभी आज यानी कि 26 अक्टूबर इसकी लास्ट डेट है। तो इस वीडियो को आप लोग शेयर कर दें सभी अभ्यर्थियों को जिनको ये जानकारी नहीं है। बस इसमें जो है बीएड वालों के लिए 30 तक का समय दिया गया है और सीट कंफर्मेशन शुल्क के लिए, तो ये आप ध्यान रखें। और ये इस बार जो है 2021 में लखनऊ विश्वविद्यालय की ओर से बीएड एंट्रेंस कराया गया था। और कोई जानकारी अन्य मिलेगी हमें तो इसी चैनल के माध्यम से वीडियो बनाकर प्रोवाइड करा देंगे हम। तो देखिए तीसरी सूचना उन अभ्यर्थियों के लिए है जो लोग तैयारी कर रहे हैं उत्तर प्रदेश में दरोगा भर्ती के लिए, क्योंकि आप लोग जानते ही हैं कि जिन लोगों ने इसमें अप्लाई किया है 2021 में दरोगा भर्ती के लिए, उनके लिए महत्वपूर्ण सूचना है। और ये न्यूज़ छपी है न्यूज़पेपर में, इसमें दे रखा है कि नवंबर के तीसरे हफ्ते में शुरू होगी दरोगा भर्ती परीक्षा और इस परीक्षा के लिए 12 लाख से अधिक अभ्यर्थियों ने आवेदन किया है। इसमें लिखा है कि उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती और प्रोन्नति बोर्ड यानी कि दरोगा भर्ती 2020 से 21 की ऑनलाइन परीक्षा नवंबर के तीसरे सप्ताह में शुरू कराने की तैयारी में है। नवंबर के तीसरे और चौथे सप्ताह के अलावा दिसंबर के प्रथम सप्ताह में भी इस परीक्षा का आयोजन किया जाएगा। भर्ती बोर्ड परीक्षा केंद्र तक तय कर चुका है, यानी कि कौन-कौन से आपके सेंटर बनाए जाएंगे, कहां पे ऑनलाइन परीक्षा होगी, इसकी पूरी तैयारी कर ली गई है। और इस परीक्षा में 12 लाख से अधिक अभ्यर्थी इस बार परीक्षा देंगे।
और इसमें लिखा है कि अन्य जानकारियां हैं और देख सकते हैं आप कि पदों की संख्या इसमें थी आपकी नौ हज़ार पाँच सौ चौंतीस पदों के लिए ऑनलाइन आवेदन मांगे गए थे। तो ये महत्वपूर्ण जानकारी है कि नवंबर के तीसरे सप्ताह से शुरू हो जाएंगी दरोगा भर्ती की परीक्षाएं और दिसंबर के पहले हफ्ते तक इस परीक्षा का आयोजन किया जाएगा। तो ये वीडियो आपको कैसी लगी आप लोग हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। धन्यवाद।